अरे चिड़िया बहन, तुम यहाँ बैठी हो और मैं तुम्हें सारे जंगल में ढूंढ आया। अच्छा, क्या हुआ गोरी, आज तुम मुझे क्यों ढूंढ रही हो? अरे क्या बताऊं बहन, मैं उधर पहाड़ी के पास जंगल में गई थी। वहां मैंने देखा एक सुंदर और रस भरे फलों से भरा हुआ पेड़ था, पर मैं वहां अकेली ना जा पाई क्योंकि वहां पर एक किसान पहरा दे रहा था। कहीं मैं पकड़ी ना जाऊं और मेरी मदद करने के लिए कोई न था, इसीलिए मैंने सोचा कि क्यों ना मैं तुम्हें साथ ले जाऊं। अरे वाह गोरी बहन, बात तो तुमने सही कही, लेकिन किसान तो बड़े चालू होते हैं ना, वो तो हमें शिकार कर डालेंगे और हमें मार डालेंगे। अरे नहीं नहीं, चुपके से जाएंगे, तुम तोड़ना और मैं फल इकट्ठे कर लूंगी, उस किसान को पता भी नहीं चलेगा। चिड़िया बोली, ठीक है, हम दोनों चलते हैं। तब चिड़िया और कौवी दोनों उस पहाड़ी के बाग की तरफ चल पड़ी। चलते चलते जब वहां पे पहुंची तो देखा क्या, किसान दोपहर में गर्मी से बचने के लिए उसी पेड़ के नीचे आराम कर रहा था। आराम करते देख उन्होंने सोचा कि दोपहरी में शायद ये किसान खाना खाकर सो गया होगा। तभी वो दोनों चुपके चुपके उस पेड़ पर जाकर फल तोड़ने लगी। ऊपर से चिड़िया फल तोड़ती और नीचे से गोरी कौवी इकट्ठा करती। ये कर जैसे जैसे चिड़िया फल तोड़ने लगी तो गोरी ने भी बहुत सारे इकट्ठे कर लिए, लेकिन एक गलती से चिड़िया से एक फल किसान के ऊपर गिर जाता है, जिसकी वजह से वो हड़बड़ाहट होकर उठ जाता है और चारों तरफ देखने लगता है। तभी उसे दिखाई देती है गोरी चिड़िया सारे फल इकट्ठे करते हुए। तब किसान बोला, अच्छा तो ये है चोर जो मेरे फलों को रोज चोरी करता है। अच्छा, अब बताऊंगा मैं तुम्हें। तभी ऐसा बोलकर वो गोरी को पकड़ लेता है।
और उसे उसी पेड़ से बांध देता है। ऐसा देख चिड़िया डर जाती है। डर के मारे वह वहां से भाग जाती है। तभी भागते हुए वह जाती है तोते के पास। हरियाली भाई, हरियाली भाई, कहाँ हो तुम? अरे चिड़िया, क्या बात है, तुम इतना परेशान क्यों दिख रही हो? जवाब देती है, भाई हम ना फल लेने गए थे, किंतु मेरे से ना गलती से उस किसान के ऊपर फल गिर गया, जिसकी वजह से वो सोते हुए उठ गया और उसने गोरी कौवी को पकड़ लिया। ओहो, अरे बाबा, ये क्या किया तुमने? तुम्हें पता है ना कि ये जो इंसान होते हैं ना, ये बड़े बेदर्द होते हैं और ये कहीं गोरी कौवी को मार ना दे। चलो चलते हैं, देखें आखिर ये किसान हमारी गोरी को कैसे छोड़ेगा। तभी वह हरियाली तोते को लेकर वहां पहुंच जाती है जहां किसान गोरी को पकड़े हुए था। तब हरियाली बोलता है, रानो चलो इस किसान से बात करके देखते हैं, आखिर है तो ये इंसान ही, पता नहीं क्या बोलेगा। तभी हिम्मत कर हरियाली तोता बोला, भाई किसान। किसान देखता है कि तोता सामने है। तभी किसान बोलता है, हाँ बोलो। भाई किसान, ये गोरी है ना, गलती से यहाँ पे आ गई थी, हम आपके हाथ जोड़ते हैं, आगे से कोई भी पंछी आपके फलों की पेड़ की तरफ नहीं आएगा, आप इसे छोड़ दो। तब किसान बोला, अच्छा, हम ऐसे चोरों को नहीं छोड़ेंगे जो हमारे फलों की चोरी करता है और उन्हें खराब करता है, इसको तो मैं ऐसे ही बांधे रखूंगा। तब रानो बोलती है, नहीं नहीं किसान भाई, आप कितने अच्छे और कितने सच्चे इंसान दिख रहे हो, आप इसे छोड़ दीजिए, इसके बदले आप हमसे चाहे कुछ ले लीजिए, हम जंगल से वही लाकर दे देंगे। किसान बोला, तुम मुझे जंगल से क्या लाकर दोगे? मुझे जंगल की कोई वस्तु पसंद नहीं है, बस मैं तो इस कौवी को सजा दूंगा। तभी कहती है, देखो किसान भाई, आज के बाद हम आपके खेत की तरफ को नज़र उठाकर भी नहीं देखेंगे और हम अपने सभी जंगल के साथियों से कह देंगे कि वो आपकी फल की चोरी ना कभी करें और ना किसी को करने दें।
किसान फिर भी मान जाता है, कहता है ठीक है, अगर आइंदा से तुम मेरे खेत की या मेरे फलों की तरफ देखा ना तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। ऐसा सुनकर सभी पक्षी डर गए और वो अपनी गोरी साथी को छुड़ा कर ऐसे भागे कि किसान देखता रह गया। तो बच्चों, इससे हमें ये सीख मिलती है कि चोरी करना तो गलत बात है ही, लेकिन लालच करना भी बहुत बुरी बात है, क्योंकि ऐसे हम मुसीबत में फंस सकते हैं। इसलिए ना लालच करें और ना चोरी करें। ऐसी प्यारी प्यारी छोटी छोटी कहानियों के साथ हम आगे भी मिलते रहेंगे। उसके लिए आपको चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना होगा, साथ ही साथ बेल आइकन बटन प्रेस करना होगा ताकि आपको आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।